हेलो नमस्कार दोस्तों, नॉलेज हंटर यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। Gyan Unlimited के एपिसोड एक में हम आपके द्वारा पूछे गए कुछ चुनिंदा सवालों को लेकर आज फिर से हाजिर हैं। तो जैसे कि आज के क्वेश्चंस है वो आपके द्वारा पूछे गए हैं, सुहागरात पर बिस्तर को फूलों से क्यों सजाया जाता है, कम उम्र में ही बाल सफ़ेद क्यों हो जाते हैं और दुनिया की सबसे महंगी शराब कौन सी है। तो इन्हीं प्रश्नों का उत्तर देने के लिए हम जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन प्रश्नों का उत्तर। जैसे कि आपके द्वारा पूछा गया पहला प्रश्न था, सुहागरात पर बिस्तर को फूलों से क्यों सजाया जाता है। तो चलिए इसी प्रश्न का उत्तर देते हैं और जानते हैं कि ऐसा क्यों किया जाता है। हर कोई शादी को लेकर कई सपने संजोए रखता है। लाखों अरमान पाले लड़कियां ससुराल जाती है। वैसे तो शादी की हर रस्म को खास माना जाता है, लेकिन सुहागरात को अलग ही महत्व दिया गया है। इस रात के लिए कई तैयारियां होती है, उन्हीं में से एक है बिस्तर को सजाना। क्या आपने कभी सोचा है कि इस रात को फूलों से बिस्तर को क्यों सजाया जाता है? अगर नहीं तो आज हम इसी प्रश्न को और इसके उत्तर को आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। विवाह के बाद सुहागरात को नए वर वधू की सेज यानी कि उनके बिस्तर को फूलों से सजाया जाता है। ये एक पुरानी परंपरा है। मान्यता है कि इस दिन से लोग अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करते हैं, इसलिए शयन कक्ष का माहौल रोमांटिक बनाया जाता है। कहीं कहीं तो फूलों के साथ ही सुगंधित मिठाई भी कमरे में रखने का रिवाज है। इस दिन पूरे कमरे में सुगंधित फूल, रजनीगंधा, गुलाब, चमेली या फिर कामेच्छा बढ़ाने वाले मादक फूलों को सजाया जाता है। बता दें कि हिंदू धर्म में भी इस तरह की मान्यताएं सदियों से चली आ रही है। अगला प्रश्न है कि कम उम्र में ही बाल सफ़ेद क्यों हो जाते हैं? तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर जानते हैं। उम्र कोई भी हो, सफ़ेद बालों की समस्या से आजकल ज़्यादातर लोग परेशान हैं। पहले जहां एक तय उम्र के बाद ही लोगों के बाल सफ़ेद होते थे, वहीं अब बच्चों के बाल भी सफ़ेद होने लगे हैं। कम उम्र में बालों के सफ़ेद होने का कारण अक्सर जेनेटिक्स या हार्मोन को समझा जाता है, लेकिन बालों के सफ़ेद होने के पीछे कई दूसरे कारण भी हो सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इस प्रश्न के उत्तर के रूप में उन सभी कारणों को। पहला कारण है प्रदूषण। वायु प्रदूषण से भी बालों को काफ़ी नुकसान पहुंचता है। हवा में हवा में मौजूद प्रदूषित तत्व बालों को डैमेज करने के साथ उन्हें तेज़ी से सफ़ेद करने लगते हैं। एक्सपर्ट्स के मुताबिक प्रदूषित हवा में मौजूद फ्री रेडिकल्स मेलानिन जो कि बालों को डैमेज कर सफ़ेद करने लगता है। नंबर दो पर कारण है तनाव। उम्र से पहले बालों के सफ़ेद होने का एक कारण तनाव भी है। तनाव लेने से बाल जल्दी अपना नेचुरल रंग खो देते हैं। अगर आप अपने बालों को सफ़ेद होने से रोकना चाहते हैं तो तनाव से बचिए और इनसे दूर रहिए। नंबर तीन पर कारण है धूम्रपान। धूम्रपान भी बालों को कम उम्र में ही सफ़ेद कर देता है।
साल 2013 में प्रकाशित एक स्टडी के मुताबिक जो लोग धूम्रपान करते हैं उनके बाल जल्दी सफ़ेद होने की संभावना दूसरे लोगों के मुकाबले 25% ज़्यादा होती है। इसके अलावा भी धूम्रपान की आदत सेहत को गंभीर रूप से नुकसान पहुंचाती है। नंबर चार कारण है हार्मोन्स। शरीर में हार्मोन्स का स्तर बिगड़ने से भी बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं। हार्मोन्स के असंतुलित होने से बाल रूखे सूखे हो जाते हैं, बालों की चमक खत्म हो जाती है, साथ ही बालों के झड़ने की समस्या भी आम हो जाती है। और अंतिम और पांचवा कारण हम इसके लिए बताएंगे अनहेल्दी डाइट, यानी कि असंतुलित भोजन। डाइट का सीधा असर सेहत पर पड़ता है, इसलिए डाइट का खास ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है। दरअसल डाइट में न्यूट्रिएंट्स की कमी होने से कम उम्र में ही बाल सफ़ेद हो जाते हैं। वहीं शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से बाल रूखे सूखे और बेजान होने लगते हैं और अपना नेचुरल रंग खो देते हैं। अगला प्रश्न है, दुनिया की सबसे महंगी शराब कौन सी है? आपने शायद अब तक पाँच हज़ार या दस हज़ार तक की ही शराब की बोतलें देखी होगी, लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया में शराब की ऐसी भी बोतलें हैं जिनकी कीमत लाखों में है? जी हाँ, यूरोपीय देश हंगरी के प्रमुख पर्यटन स्थल टोकज के शराब उत्पादकों ने एक ऐसी ही वाइन तैयार की है जिसकी डेढ़ लीटर की एक बोतल की कीमत करीब अट्ठाईस दशमलव चार एक लाख रुपए है। इसे दुनिया की सबसे महंगी शराब बताया जा रहा है। इस शराब का नाम इंसेसिया 2008 डिसेंटर है। इसकी अब तक मात्र 20 बोतलें ही तैयार की गई है, जिनमें से 18 बोतलों को पिछले साल रिलीज किया गया था। इसके बाद से ही इसे दुनिया की सबसे महंगी शराब माना माना जाने लगा है। इस शराब की 11 बोतलें अब तक बिक चुकी है। खास बात यह है कि इस शराब की प्रत्येक बोतल को एक चमकदार काले रंग के बॉक्स में रखा गया है, जिसमें एक स्विच लगा होता है जो बोतल को और भी अधिक चमकदार बना देता है। इसकी एक और ख़ास बात है कि कोई भी बोतल एक दूसरे से मिलती जुलती नहीं है, यानी कि सबको अलग अलग तरीके से और विशेष रूप से बनाया और पैक किया गया है। इस शराब की एक्सपायरी डेट यानी कि तारीख है वो वर्ष तेईस सौ है, यानी कि इसे अभी भी लोग 280 साल तक चाहे तो सहेज और संभाल कर रख सकते हैं। यह शराब साल 2008 में तैयार हुई थी, जिसे कई सालों के बाद बोतल में पैक किया गया। इसे बनाने वाली कंपनी के जनरल मैनेजर जोल्टन कोवाक्स के मुताबिक इंसेसिया 2008 वाइन तैयार होने के आठ साल बाद बोतल में पैक होने के लिए सही मानी जाती है। जोल्टन कोवाक्स के मुताबिक इस शराब को खास मौसम में ही बनाया जाता है और एक छोटी चम्मच के बराबर मात्रा में इसे बनाने में करीब एक किलोग्राम पके हुए अंगूर का इस्तेमाल होता है। यानी अगर एक बोतल शराब बनानी हो तो इसके लिए करीब 20 किलोग्राम अंगूर की आवश्यकता होगी। इसकी सैंतीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर की एक बोतल में तीन प्रतिशत अल्कोहल होता है। इसमें अधिकतर चार फीसदी ही अल्कोहल हो सकता है, जो अन्य शराब के मुकाबले बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों, ये थे आज के आपके पूछे गए सवालों के उत्तर। अगर आपके मन में ऐसे और भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखिए। हम उनमें से कुछ चुनिंदा सवालों को अगले वीडियो में उत्तर सहित आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए तथा इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।